नमस्कार साथियों, मैं अश्वनी चौधरी Exam Topper पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आज है 26 मई और आज हम डिस्कस करने वाले हैं 26 मई के most important question current affairs के, जो आपके one day exam, SSC, bank, teaching, police और अन्य अदर स्टेट एग्जाम में जहां Current affairs पूछी जाती है, उसके लिए मैं लेकर आया हूं आपके लिए Current affairs और स्टैटिक्स के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जो आपके लिए होने वाला है बहुत ही महत्वपूर्ण। तो चलिए पहला क्वेश्चन, भारत के किस देश के बीच कॉर्पेट के चौथे संस्करण का आयोजन बंगाल की खाड़ी में किया गया? आपको बताना है कि the fourth edition of CORPAT was organise between India and which country in the Bay of Bengal. यानी कि जो ये कॉर्पेट है इसका चौथा संस्करण कहां आयोजित किया गया, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है श्रीलंका, श्रीलंका, बांग्लादेश, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार और मालदीव। तो जब भारत और किस देश के बीच चौथा कॉर्पेट सम्मेलन या चौथा कॉर्पेट संस्करण का आयोजन किया गया, तो इसका राइट आंसर है बांग्लादेश। भारत और बांग्लादेश के बीच कॉर्पेट के चौथे संस्करण का आयोजन कहां किया गया? बंगाल की खाड़ी में किया गया, बंगाल की खाड़ी में। और कौन सा संस्करण था ये? चौथा संस्करण था, ये भी आपको ध्यान रखना है, फोर्थ एडिशन, इसका फोर्थ एडिशन था। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि पूछ लेगा कि ये कब से कब तक किया गया, तो ये 22 और 23 मई में किया गया। डेट भी आपसे पूछ सकता है, तो इसकी डेट है 22 या 23 मई, दो दिन तक ये चला, टू डेज, 22 और 23 मई के बीच, और फोर्थ एडिशन था। आपसे पूछ लेगा कि इसका पहला एडिशन या पहला संस्करण कब आयोजित किया गया, तो पहला संस्करण इसका आयोजित किया गया 2018 में, 2018 में, यह भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि इसमें भारत की तरफ से किन युद्धपोतों ने भाग लिया, तो भारत की तरफ से आईएनएस कोरा, आईएनएस कोरा व आईएनएस सुमेधा, ये दो आपको ध्यान रखने हैं। कौन कौन से हैं? आईएनएस कोरा और आईएनएस सुमेधा, ये तो हो गए भारत के युद्धपोत। अगर मैं बांग्लादेश के युद्धपोत की बात करूं तो बांग्लादेश के हैं अली हैदर, अली हैदर व अबू उमेदा। अबू उमेदा कौन कौन से हैं? अली हैदर और अबू उमेदा, ये आपको ध्यान रखना है। और ये कहाँ आयोजित किया गया? बंगाल की खाड़ी में। अगर मैं बंगाल की खाड़ी की बात करूं तो ये भारत के पूर्वी हिस्से में है। भार, ये भारत है और इसका पूर्वी हिस्सा जो है, ये पूर्वी तट है, यहाँ बंगाल की खाड़ी स्थित है। और यहाँ इधर पश्चिमी हिस्सा है, यहाँ अरब सागर, और दक्षिण में है हिंद महासागर। हिंद महासागर, ये भी आपको ध्यान रखना है। पश्चिम में कौन सा है? पश्चिम में है अरब सागर, पूर्व में है बंगाल की खाड़ी और इसके दक्षिण में है हिंद महासागर, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि इसका पहला एडिशन कब हुआ? 2018 में हुआ और ये इसका फोर्थ एडिशन था। किस किस के बीच हुआ? भारत और बांग्लादेश के बीच हुआ। बांग्लादेश के मुख्य प्रधानमंत्री का नाम है शेख हसीना, ये भी आपको ध्यान रखना है, शेख हसीना, शेख हसीना। और यहाँ के राष्ट्रपति, बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद, अब्दुल हामिद, ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ की करेंसी है टका, टका, राजधानी है ढाका, ये भी आपको ध्यान रखना है। और भारत और बांग्लादेश के बीच में जो सैन्य एक्सरसाइज होती है उसका नाम है संप्रीति, ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन सी है? संप्रीति, संप्रीति, संप्रीति एक्सरसाइज किन दो, दो देशों के बीच आयोजित होती है? भारत और बांग्लादेश के बीच, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो जो चौथा कॉर्पोरेट संस्करण हुआ ये बंगाल की खाड़ी में हुआ और भारत और बांग्लादेश के बीच हुआ, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड सरकार ने अक्षय ऊर्जा परियोजना के अक्षय ऊर्जा परियोजना के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया? आपके ऑप्शन है HP, Hindustan petroleum, BPCL, Reliance limited या इनमें से कोई नहीं। तो जो उत्तराखंड सरकार ने इसने अक्षय ऊर्जा के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है BPCL, BPCL, Bharat petroleum corporation, Bharat petroleum corporation limited, ये आपको ध्यान रखना है। किसके साथ हुआ? Bharat petroleum corporation, option number B, ये आपको ध्यान रखना है। किसने किया? उत्तराखंड सरकार ने। और इसका जो, इसकी जो स्थापना हुई, इसकी स्थापना हुई 1976 में, 1976 में। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई, है आपको ध्यान रखना है। और इसके जो एमडी व सीईओ है वो है अरुण कुमार। कौन है? अरुण कुमार, अरुण कुमार, अरुण कुमार सिंह, ये आपको ध्यान रखना है। अरुण कुमार सिंह, अरुण कुमार सिंह किसके साथ समझौता किया? BPCL, Bharat petroleum corporation limited, और इसकी स्थापना हुई 1976 में। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और अरुण कुमार सिंह इसके क्या है? एमडी व सीईओ है या डायरेक्टर मान जिसे आप बोल सकते हैं, जो इसका संचालन कर रहे हैं। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है एचपी हिंदुस्तान पेट्रोलियम, इसकी स्थापना हुई 1974 में, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसके जो एमडी या सीईओ हैं वो हैं पुष्प कुमार जोशी, पुष्प कुमार जोशी। कौन है? पुष्प कुमार जोशी, ये आपको ध्यान रखना है। भारत उत्तराखंड सरकार, उत्तराखंड सरकार आ, किसके साथ समझौता किया? बीपीसीएल के। और उत्तराखंड मुख्य मुख्यमंत्री का नाम है पुष्कर सिंह धामी, ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ के राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह, गुरमीत सिंह राज्यपाल या गवर्नर हैं, राज्यपाल गुरमीत सिंह, गुरमीत सिंह, ये भी आपको ध्यान रखना है। और उत्तराखंड राज्य की दो राजधानियां हैं, एक है देहरादून और एक है गैरसैंण। देहरादून ग्रीष्मकालीन है और सॉरी शीतकालीन, और जो गैरसैंण है वो है ग्रीष्मकालीन। और गैरसैंण पड़ती है चमोली में, चमोली डिस्ट्रिक्ट में, जिसे फूलों की घाटी के नाम से भी जाना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल में कितने चौके लगाकर शिखर धवन पहले खिलाड़ी बन गए हैं? Shikhar Dhawan has become the first player to hit how many fours in IPL? कितने चौके लगाकर वे पहले खिलाड़ी बन गए हैं आईपीएल के इतिहास में सबसे ज्यादा फोर रन या चौके लगाने वाले? तो ये 700, ये पहले नंबर पर है। अगर मैं दूसरे नंबर की बात करूं तो ये हैं डेविड वार्नर, डेविड वार्नर। और ये किस देश के खिलाड़ी हैं? ये हैं ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी, ऑस्ट्रेलिया। ये भी आपको ध्यान रखना है किस देश के खिलाड़ी हैं, ऑस्ट्रेलिया के। और पहले नंबर पर हैं शिखर धवन और तीसरे नंबर पर हैं विराट कोहली, विराट कोहली। और आईपीएल का पहला संस्करण कब आयोजित किया गया? आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि आईपीएल का पहला संस्करण कब आयोजित किया गया, तो पहला संस्करण 2008 में आयोजित किया गया था और इसकी विजेता टीम थी राजस्थान रॉयल, राजस्थान राजस्थान रॉयल्स, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे ज्यादा बार आईपीएल जो प्रतियोगिता है किसने जीती है, किस टीम द्वारा जीती गई? तो मुंबई इंडियंस, मुंबई इंडियंस, ये भी आपको ध्यान रखना है। मुंबई इंडियंस कितनी बार? पांच बार। ये ध्यान रखना है कि शिखर धवन ने कितने चौके लगाए? 700। पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पर है डेविड वार्नर जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। तीसरे नंबर पर है विराट कोहली भारतीय खिलाड़ी, और ये किस टीम के लिए खेलते हैं? ये आरबीसी यानी कि रॉयल चैलेंजर बेंगलोर के लिए खेलते हैं। ठीक है, ये आपको आरसीबी। और जो पहला संस्करण आयोजित किया गया था आईपीएल का वो 2008 में, और सबसे ज्यादा बार जो आईपीएल जीता वो मुंबई इंडियंस ने जीता, ये आपको ध्यान रखना है। और 2008 में जो संस्करण हुआ इसकी विजेता टीम थी राजस्थान रॉयल्स, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के नए राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं? Who has been appointed as the new governor of Delhi? आपके ऑप्शन है देवेंद्र कुमार जोशी, विनय कुमार सक्सेना, बनवारी लाल पुरोहित या इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि दिल्ली के नए राज्यपाल कौन नियुक्त किए गए हैं। तो दिल्ली के नए राज्यपाल विनय कुमार सक्सेना को नियुक्त किया गया है। किसे? विनय कुमार सक्सेना को नियुक्त किया गया है। अगर मैं इससे पूर्व की बात करूं, पूर्व राज्यपाल कौन थे आपसे पूछ सकता है, तो वो है अनिल बैजल। अनिल बैजल। और आपसे पूछ ले कि इन्होंने इस्तीफा क्यों दिया, तो व्यक्तिगत कारणों के चलते इन्होंने अपना इस्तीफा दिया, यह भी आपको ध्यान रखना है। अनिल बैजल और विनय कुमार सक्सेना वर्तमान में दिल्ली के राज्यपाल हैं और राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, यह भी आपको ध्यान रखना है। राष्ट्रपति के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। देवेंद्र कुमार जोशी अंडमान निकोबार द्वीप समूह के क्या हैं? जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है हमारा, उसके राज्यपाल हैं या लेफ्टिनेंट गवर्नर जिसे बोलते हैं उपराज्यपाल। कहाँ के? अंडमान निकोबार, ये भी आपको ध्यान रखना है। अंडमान निकोबार, देवेंद्र कुमार जोशी, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा बनवारी लाल पुरोहित चंडीगढ़ के उपराज्यपाल हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। कहाँ के? चंडीगढ़ के उपराज्यपाल, चंडीगढ़, चंडीगढ़ के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित, ये आपको ध्यान रखना है। तो नए जो दिल्ली के राज्यपाल बने हैं वो कौन है? विनय कुमार सक्सेना, विनय कुमार सक्सेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संभव पोर्टल ऊर्जा शहरी विकास परियोजनाओं की शिकायत के लिए किस प्रदेश ने यह पोर्टल लॉन्च किया है? आपसे पूछ रहा है कि Sambhav portal was state has launched a portal here for complaint of energy urban development project. आपका ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हरियाणा व दिल्ली। आपको इसका राइट आंसर बताना है कि किस प्रदेश के द्वारा यह संभव पोर्टल लॉन्च किया गया है। तो हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा संभव पोर्टल लॉन्च किया गया है शहरी ऊर्जा शहरी ऊर्जा निवारण के लिए, यानी कि जो शिकायतें हैं शहरी ऊर्जा की, उनके लिए यह पोर्टल लॉन्च किया गया है। आ, किसने? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा यह लॉन्च किया गया है। और उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं योगी आदित्यनाथ। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है उप मुख्यमंत्री आपसे पूछ सकता है, तो उप मुख्यमंत्री हैं ब्रिजेश पाठक, ब्रिजेश पाठक और केशव प्रसाद मौर्य, केशव प्रसाद मौर्य। ये दो नाम आपको ध्यान रखने हैं, केशव प्रसाद मौर्य। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है जो हमारे शहरी विकास मंत्री हैं वो है अरविंद कुमार शर्मा। कौन है? अरविंद कुमार शर्मा, शहरी विकास मंत्री अरविंद कुमार शर्मा, अरविंद कुमार शर्मा। इसके अलावा हाल ही में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा मुख्य सचिव नियुक्त किया गया है, वो कौन है? वे है दुर्गा शंकर मिश्रा। कौन है? दुर्गा शंकर मिश्रा। ये भी आपको ध्यान रखना है, दुर्गा शंकर मिश्रा मुख्य सचिव, मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा। तो संभव पोर्टल किस सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है? उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है। शहरी विकास परियोजनाओं की शिकायत सुनने के लिए यह पोर्टल लॉन्च किया गया है, आपको ये ध्यान रखना है। और यहाँ के जो शहरी विकास परियोजना या शहरी विकास के मंत्रालय मंत्री हैं वो है अरविंद कुमार शर्मा। और मुख्य सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? ये हैं दुर्गा शंकर मिश्रा। ये आपको ध्यान रखना है, दुर्गा शंकर मिश्रा, दुर्गा शंकर मिश्रा। और जो हाल ही में चुनाव हुए उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश में, इसमें बीजेपी ने 273 सीटें जीती थी। आपसे पूछ सकता है कि बीजेपी ने कितनी सीटें जीती थी विधानसभा चुनाव में, तो 273 सीटें बीजेपी द्वारा जीती गई थी, यह भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की एक रिपोर्ट के अनुसार 2022 की पहली तिमाही में लगभग कितनी नौकरियां गई हैं? आपको बताना है कि जो आईएलओ द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा जो रिपोर्ट जारी की गई 2022 में, इसकी पहली तिमाही में कितनी नौकरियां गई हैं? पूरे विश्व की अगर बात करें तो इसमें 11.2 नौकरियां गई हैं। कितनी? 11.2 नौकरियां गई हैं। ये आपको फैक्ट याद रखना है, 11.2। इसका राइट आंसर है डी, 11.2। अगर मैं बात करूं अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, तो इसकी स्थापना हुई 1919 में, ये आपको ध्यान रखना है। कब हुई? 1919 में। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है जनेवा, आपसे पूछ सकता है इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर है जनेवा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? जनेवा। और इसके जो हाल ही में महानिदेशक हैं वो है गाय राइडर। महानिदेशक, महानिदेशक गाय राइडर, गाय राइडर, ये आपको ध्यान रखना है। कौन है? गाय राइडर। और स्थापना कब हुई? 1919 में। हेडक्वार्टर है इसका जनेवा में। और कितनी नौकरियां गई अकॉर्डिंग टू अंतरराष्ट्रीय लेबर ऑर्गेनाइजेशन, तो 11.2 करोड़, ये आपको ध्यान रखना है। ये फैक्चुअल क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पेनिश ग्रांड प्रिक्स जीतने वाली खिलाड़ी कौन बने हैं? जो रेसिंग होती है, कार रेसिंग, उसका ये एक चैंपियनशिप है स्पेनिश ग्रांड प्रिक्स, ये किसके द्वारा जीती गई है आपको बताना है। Max Verstappen, Lewis Hamilton, Michael Schumacher या नारायण कार्तिकेयन। आपको बताना है कि किसके द्वारा यह प्रतियोगिता जीती गई है। तो ये प्रतियोगिता मैक्स वेस्टेपन के द्वारा जीती गई है, ये आपको ध्यान रखना है। और मैक्स वेस्टेपन किस देश के खिलाड़ी हैं? तो ये बेल्जियम के खिलाड़ी, ब्रुसेल्स के खिलाड़ी हैं, बेल्जियम के खिलाड़ी हैं, बेल्जियम कहाँ के? बेल्जियम। और बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स, ये भी आपको ध्यान रखना है। कहाँ के खिलाड़ी हैं? बेल्जियम के खिलाड़ी हैं। और किस कंपनी के लिए खेलते हैं? तो ये है रेड बुल, रेड बुल, ये भी आपको ध्यान रखना है। आपसे पूछ लेगा कि जो हाल ही में ग्रैंड प्रिक्स प्रतियोगिता जीतने वाले खिलाड़ी हैं मैक्स वेस्टेपन, ये किस कंपनी के खिलाड़ी हैं? तो वो है रेड बुल, ये आपको ध्यान रखना है। अगर मैं लुइस हैमिल्टन की बात करूं तो ये ब्रिटेन के खिलाड़ी हैं। कहाँ के? ब्रिटेन के। और किस कंपनी के लिए रेसिंग करते हैं? तो ये आपका जॉर्डन कंपनी है, उसके लिए रेसिंग करते हैं। मर्सिडीज के लिए रेसिंग करते हैं, मर्सिडीज, ये भी आपको ध्यान रखना है, जॉर्डन और मर्सिडीज, ठीक है। और माइकल शुमाकर ये जर्मनी के पूर्व खिलाड़ी थे। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है भारत के एकमात्र खिलाड़ी कौन है? नारायण कार्तिकेयन। और ये किस राज्य से संबंधित है? ये तमिलनाडु, तमिलनाडु, ये आपको ध्यान रखना है, तमिलनाडु। ये भारत के एकमात्र कार रेसर हैं कौन? नारायण कार्तिकेयन, ये आपको ध्यान रखना है। तो किसने जीती? ये जीती स्पेनिश ग्रांड प्रिक्स जो जीती है ये मैक्स वेस्टेपन ने जीती है, ये आपको ध्यान रखना है। और ये किस देश के हैं? बेल्जियम। और बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स, और ब्रुसेल्स में ही नाटो का मुख्यालय है, ये भी आपको ध्यान रखना है। किसका मुख्यालय? नाटो का।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में क्वाड सम्मेलन में क्वाड फेलोशिप योजना को लॉन्च किया गया है, ये किस क्षेत्र से संबंधित है आपको बताना है। Recently the Quad conference the Quad fellowship scheme has been launched, it is the related to which field? रक्षा, निवेश साझेदारी, एजुकेशन या तीनों। आपको बताना है कि जो हाल ही में क्वाड सम्मेलन हो रहा है ये कहाँ हो रहा है? ये जापान में हो रहा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। जापान, कहाँ? जापान में इसका आयोजन हो रहा है। तो इसका जो आयोजन हो रहा है जापान में, इसमें ही, अ, सम्मेलन में एक फेलोशिप योजना लॉन्च की गई क्वाड देशों के द्वारा। क्वाड देशों के द्वारा, क्वाड देश कौन कौन से हैं? जापान, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और भारत। ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन कौन से देश हैं? अमेरिका, भारत और ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। कितने देश है? चार देश है। कौन कौन से हैं? जापान, अमेरिका, भारत और ऑस्ट्रेलिया। और क्वाड की स्थापना हुई 2007 में, लेकिन 2008 में ऑस्ट्रेलिया इससे वापस हो गया। इस जो, अ, संगठन है इससे इसने वापसी कर ली, यानी इससे हट गया और दोबारा इसकी पुनर्स्थापना 2017 में हुई। यह भी आपको ध्यान रखना है। कब हुई? 2017 में इसकी स्थापना हुई ऑस्ट्रेलिया के दोबारा वापस आने से। यह भी आपको ध्यान रखना है। और इसका जो हाल ही में सम्मेलन हुआ वो कहाँ हुआ? वो जापान में हुआ। इसी में एक फेलोशिप योजना लॉन्च की गई जिसमें कहा गया कि क्वाड देशों के 25 छात्र यानी कि 25 छात्रों को शिक्षा के लिए, अ, अमेरिका में जो प्रसिद्ध विश्वविद्यालय हैं उनमें भेजा जाएगा। किसकी तरफ से? जो क्वाड देश हैं। कौन-कौन से? भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान। यहाँ के कितने बच्चों को? पच्चीस, 25 बच्चों को भारत सरकार या क्वाड देश सरकार अपने खर्चे पर यहाँ पढ़ने के लिए भेजेगी। तो ये किससे संबंधित है? ये एजुकेशन से संबंधित है, ये भी आपको ध्यान रखना है। किससे? एजुकेशन से। और ये भी याद रखना है कि कितने बच्चों को ये फेलोशिप दी जाएगी, तो 25 बच्चों को क्वाड देश जो है इनके द्वारा अपने खर्चे पर, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसकी स्थापना हुई 2007 में, लेकिन पुनर्स्थापना 2017 में हुई। क्यों हुई? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया इससे वापस हो गया था, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का कौन सा राज्य प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के मामले में शीर्ष पर रहा है? Which state of India has been on top in term of foreign direct investment recently? आपके ऑप्शन है कर्नाटक, महाराष्ट्र, दिल्ली या इनमें से कोई नहीं। इसे बोलते हैं FDI, FDI foreign direct investment.
फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट यानी कि किसी देश की कंपनी आपके देश में कितना निवेश कर रही है। कहने का मतलब यह है कि आपके देश में निवेश करने वाली कंपनियां या निवेश करने वाले देश, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, इसमें सबसे पहले नंबर पर भारत का कौन सा राज्य है। कहने का मतलब यह हुआ कि भारत के किस राज्य में एफडीआई सबसे ज्यादा आया, यानी कि भारतीय जो विदेशी कंपनियां हैं वो किस राज्य में अपना निवेश सबसे अधिक कर रही हैं, तो वो है कर्नाटक। कर्नाटक राज्य में सबसे ज्यादा निवेश आया, पहले नंबर पर कर्नाटक, दूसरे नंबर पर महाराष्ट्र। ये आपको पूरा ध्यान रखना है कि पहले नंबर पर कौन है, दूसरे नंबर पर कौन है और तीसरे नंबर पर है दिल्ली। दिल्ली, इन तीन राज्यों में सबसे ज्यादा निवेश आया। अगर मैं बात करूं देश, देश आपसे पूछ ले कि किस देश के द्वारा सबसे ज्यादा एफडीआई भारत में निवेश किया गया, तो वो है पहले नंबर पर है सिंगापुर, सिंगापुर। दूसरे नंबर पर है अमेरिका, अमेरिका, और तीसरे नंबर पर है मलेशिया। यह भी आपको ध्यान रखना है, मलेशिया, मलेशिया। यह भी आपको ध्यान रखना है कि अगर राज्य पूछ ले कि एफडीआई ग्रहण करने वाला या एफडीआई का जो एफडीआई निवेश हुआ सबसे ज्यादा किस राज्य में हुआ, तो कर्नाटक, दूसरे नंबर पर है महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पर है दिल्ली। अगर मैं देश की बात करूं तो किस देश के द्वारा सबसे ज्यादा निवेश किया गया भारत में, तो यह है सिंगापुर, अमेरिका, मलेशिया। और टोटल अगर मैं निवेश की बात करूं, टोटल निवेश कितना हुआ, तो ये हुआ 83.53 मिलियन डॉलर, मिलियन डॉलर। ये भी आपको ध्यान रखना है। डायरेक्टली यहां से क्वेश्चन पूछ सकता है कि भारत ने दो हजार बीस इक्कीस बाईस में कितना एफडीआई प्राप्त किया, तो वो है 83.5 मिलियन डॉलर। ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है, आपसे पूछ सकता है कि किस क्षेत्र में सबसे ज्यादा निवेश प्राप्त हुआ, तो वो है कंप्यूटर हार्डवेयर व सॉफ्टवेयर। ये भी आपको ध्यान रखना है, कंप्यूटर हार्डवेयर व सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। दूसरा है सर्विस क्षेत्र, सर्विस, और तीसरा है ऑटोमोबाइल, ऑटोमोबाइल। ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर राज्य पूछ ले तो पहले नंबर पर कर्नाटक, दूसरे पर महाराष्ट्र, तीसरे पर दिल्ली। अगर मैं देश की बात करूं कि पहला जो देश है वो है सिंगापुर, जिसने सबसे ज्यादा निवेश किया किसमें, भारत में। दूसरे नंबर पर है अमेरिका, तीसरे नंबर पर है मलेशिया, और टोटल जो निवेश हुआ 83.53 मिलियन डॉलर। इसके अलावा अगर पूछ ले कि किस सेक्टर में सबसे ज्यादा निवेश किया गया, तो कंप्यूटर हार्डवेयर, दूसरा सर्विसेज और तीसरा है ऑटोमोबाइल्स। ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हंसा एनजी दो सीटों वाले फ्लाइंग, ये फ्लाइंग है, फ्लाइंग, फ्लाइंग।
फ्लाइंग विमान को किसने लॉन्च किया है? Who has launch Hansa two seater flying trainer aircraft? C S I R, N A L, D R D O या इनमें से कोई नहीं। तो आपको बताना है किसके द्वारा लॉन्च किया गया है। तो ये सी एस आई आर, इसका राइट ऑप्शन है ए, सी एस आई आर यानी कि काउंसिलिंग साइंटिफिक इंडस्ट्रियल रिसर्च। इसके फुल फॉर्म क्या है? Council scientific, council of scientific industrial research. ये आपको ध्यान रखना है। किसके द्वारा? सी एस आई आर के द्वारा दो सीटों वाले फ्लाइंग ट्रे, ट्रेनर ट्रेनर विमान को लॉन्च किया गया है, जिसका नाम है क्या है? हंसा। ये भी आपको ध्यान रखना है, हंसा एन जी आपसे पूछ सकता है, हंसा एन जी, ये आपको ध्यान रखना है, हंसा एन जी। और किसके द्वारा निर्मित किया गया? तो सी एस आई आर। अगर मैं सी एस आई आर की बात करूं तो इसकी स्थापना हुई थी 1942 में, आपको ध्यान रखना है कब हुई, 1942 में। और इसके जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली। कहाँ है? नई दिल्ली। ये भी आपको ध्यान रखना है, नई दिल्ली। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है जो इसके महानिदेशक हैं वो है राकेश गोखले। कौन है? राकेश गोखले। ये भी आपको ध्यान रखना है। तो यहां से क्वेश्चन बन सकता है कि C I, C S I R द्वारा हाल ही में कौन सा फ्लाइंग ट्रेनर लॉन्च किया गया है या निर्मित किया गया है, तो वो है हंसा एनजी। ये नाम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। इसके अलावा इसकी स्थापना कब हुई, किसकी? सी एस आई आर की, तो 1942 में इसकी स्थापना की गई और हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली में और डीजी या महानिदेशक है इसके राकेश गोखले। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वदेशी हाइपरलूप प्रणाली को विकसित करने के लिए रेल मंत्रालय ने किसके साथ समझौता किया है? With whom has the Ministry of Railway signed a agreement to development, develop, uh, indigenous hyperloop system? IIT Delhi, IIT Madras, IIT Kharagpur. ये आपको बताना है कि इनमें से किस आईआईटी के साथ मिलकर रेल मंत्रालय स्वदेशी हाइपरलूप का निर्माण कर रही है। तो इसका राइट आंसर है आईआईटी मद्रास। आईआईटी मद्रास, ये आपको ध्यान रखना है। कौन सा है? आईआईटी मद्रास। और आईआईटी मद्रास की स्थापना हुई उन्नीस सौ उनसठ में, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि आईआईटी मद्रास के जो हेड हैं वो है आपका पवन कुमार। पवन कुमार, पवन कुमार गोयनका, पवन कुमार गोयनका, ये आपको ध्यान रखना है। और इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ उनसठ में। और स्वदेशी हाइपरलूप जो कि किसके द्वारा? चुंबक शक्ति के द्वारा ये चलेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है, चुंबक शक्ति के द्वारा। इसका संचालन जो होगा किसके द्वारा होगा? चुंबक शक्ति के द्वारा होगा, यानी कि मैग्नेट पावर के द्वारा इसका संचालन किया जाएगा, इसमें फ्यूल की आवश्यकता नहीं होगी, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईआईटी जेई में एडमिशन के लिए कितने देशों में रहने वाले भारतीय छात्र इस परीक्षा को दे सकते हैं? यानी कि जो अब छात्र भारत से बाहर विदेश में रह रहे हैं वो भी आईआईटी जेई की परीक्षा दे सकते हैं। तो आपसे पूछ रहा है कि भारत सरकार ने कितने देशों को यह परमिशन दी है? ऑप्शन है बारह, दो, पच्चीस या तीस। आपको बताना है कि किन देशों में या कितने देशों में जो भारतीय विदेशों में रह रहे हैं वो आईआईटी जेई की परीक्षा दे सकते हैं। इसका राइट ऑप्शन है पच्चीस, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले दो देशों को ये अलाउ किया गया था, उसके बाद बारह देशों को अलाउ किया, लेकिन हाल ही में पच्चीस देशों में रहने वाले भारतीय अब आईआईटी जेई, आईआईटी जेई की परीक्षा दे सकते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। कितने देशों में? पच्चीस देशों में रहने वाले भारतीय, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने आउटसोर्सिंग वाली सरकारी कंपनियों में महिलाओं को तैंतीस परसेंट आरक्षण दिया है? Which state has given thirty percent reservation to women in outsourcing government jobs, government jobs, ठीक है। तो केरल, कर्नाटक, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश। तो आपको बताना है कि किस राज्य के द्वारा आउटसोर्सिंग यानी कि बाहर से जो कर्मचारी नियुक्त किए जाते हैं उसमें महिलाओं को कितना परसेंट आरक्षण है, तो वो है तैंतीस परसेंट। और किस सरकार के द्वारा? तो ये कर्नाटक सरकार के द्वारा, कर्नाटक सरकार के द्वारा। और कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं कौन है? बसवराज बोम्मई, बसवराज बोम्मई, ये ध्यान रखना है, बसवराज बोम्मई, बसवराज बोम्मई यहाँ के क्या है? सीएम है। यहाँ के गवर्नर हैं थावरचंद गहलोत, ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन है? थावरचंद्र गहलोत, थावरचंद्र गहलोत, थावरचंद्र गहलोत। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है यहाँ पर कुछ नेशनल पार्क हैं, जैसे बांदीपुर नेशनल पार्क हुआ, नागरहोल नेशनल पार्क हुआ, ये भी आपको ध्यान रखने हैं। और कुंचीकुल, कुंचीकुल जलप्रपात जो भारत का सबसे ऊंचा, सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो कहाँ है? वो भी कर्नाटक में है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है शिव सुंदरम जलप्रपात कहाँ है? ये भी कर्नाटक में है। कौन सा? शिव सुंदरम, शिव सुंदरम जलप्रपात और गोकक जलप्रपात, ये तीन जलप्रपात आपको ध्यान रखने हैं। वाटरफॉल इन्हें बोलते हैं जलप्रपात को, ये आपको ध्यान रखने हैं। और ये तीन कौन कौन से हैं? कुंचीकुल जो भारत का सबसे ऊंचा है, शिव सुंदरम और गोकक, ये आपको ध्यान रखना है। बार बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। इसके अलावा अगर मैं राजधानी आपसे पूछ ले तो बेंगलुरु यहाँ की राजधानी है, बेंगलुरु, ये भी आपको ध्यान रखना है, बेंगलोर। और बिसवराज यहाँ के क्या है? सीएम थावरचंद गहलोत है गवर्नर, ये आपको ध्यान रखना है। और 33% आरक्षण दिया है कहाँ? आउटसोर्सिंग वाली सरकारी नौकरियों में कितने परसेंट आरक्षण है? 33%। किसे? महिलाओं को, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच 2020 से बंद मैत्री एक्सप्रेस फिर से चालू किया गया है? Between India and which country the Maitri Express which has been close since to 2020 will restarted? Pakistan, Nepal, चीन और भारत। आपको बताना है कि किस देश के बीच मैत्री एक्सप्रेस चालू होती है, तो इसका राइट ऑप्शन है बांग्लादेश, बांग्लादेश। और ये 2020 में कोरोना काल से बंद थी, इसे हाल ही में चालू किया गया है। और मैत्री एक्सप्रेस कब चालू की गई थी? 2008 में, ये भी आपको ध्यान रखना है। मैत्री एक्सप्रेस 2008 में चालू की गई थी। इसके अलावा दो एक्सप्रेस जो है वो भी आपको ध्यान रखनी है। एक है बंधन एक्सप्रेस, बंधन एक्सप्रेस दो जो 2017 में चालू की गई थी। कब? 2017 में, यह भी आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा एक है मिताली एक्सप्रेस, ये भी आपको ध्यान रखना है, जो 2021 में चालू की गई थी। कब चालू की गई थी? तो भारत और बांग्लादेश के बीच में तीन एक्सप्रेस चलती हैं। कौन कौन सी? एक है मैत्री एक्सप्रेस, दूसरी बंधन दो जो 2017 में चालू की गई, मिताली 2021 में चालू की गई, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है भारत और पाकिस्तान के बीच कौन कौन सी एक्सप्रेस चलती थी या चलती हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो एक है थार एक्सप्रेस, थार एक्सप्रेस, और ये कब चालू की गई? ये की गई 1965 में। कब? 1965, थार एक्सप्रेस। इसके बाद एक और याद रखना है, समझौता एक्सप्रेस, समझौता ये कब चालू की गई? ये 1976 में चालू की गई, ये भी आपको ध्यान रखना है, 1976। समझौता एक्सप्रेस और थार एक्सप्रेस, ये दोनों आपको ध्यान रखनी है। और भारत और बांग्लादेश के बीच तीन याद रखनी है, कौन कौन सी? एक है मैत्री एक्सप्रेस जिसे हाल ही में चालू किया गया, बंधन एक्सप्रेस 2017 में से चालू किया गया था, मिताली एक्सप्रेस 2021 में से चालू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस संगठन का मुख्यालय जिनेवा, जिनेवा में नहीं है? Which of the following organisation is not headquartered in Geneva?
खाद्य एवं कृषि संगठन, विश्व मौसम विज्ञान संगठन, विश्व संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन या विश्व व्यापार संगठन। आपको बताना है कि इनमें से कौन से संगठन का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ नहीं है, वो जिनेवा में नहीं है, ये आपको बताना है। तो इसका जो राइट ऑप्शन है वो है World Health Organization, World Health Organization, sorry F F A O, F A O, खाद्य एवं कृषि संगठन, विश्व विज्ञान संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व व्यापार संगठन, इसका जिनेवा। ये है इसका ऑप्शन एफएओ, एफएओ। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है इटली या रोम में, ये आपको ध्यान रखना है, रोम, इटली, रोम, ठीक है। तो इनमें से किसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा में नहीं है? तो मौसम, विश्व मौसम विज्ञान संगठन इसका भी कहाँ पे है? जिनेवा में। विश्व स्वास्थ्य संगठन इसका भी जिनेवा में, और विश्व व्यापार संगठन इसका भी जिनेवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है? आपको बताना है कि राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहाँ स्थित है। आपके ऑप्शन है देहरादून, बेंगलोर, हरिद्वार, हैदराबाद या आबू रोड। इनमें से जो नेशनल पुलिस एकेडमी का हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? वो है हैदराबाद में। सरदार वल्लभ भाई पुलिस अकादमी, जिसका नाम है सरदार वल्लभ भाई पुलिस अकादमी, ये भी आपको ध्यान रखना है। सरदार वल्लभ भाई वल्लभ भाई पुलिस अकादमी, पुलिस अकादमी, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है, आ, ये तो हो गया आईपीएस यानी कि Indian police service, Indian police service IPS. अगर आपसे पूछ ले कि आईएएस का मुख्यालय या ट्रेनिंग सेंटर कहाँ है, तो वो है आपका मसूरी, मसूरी। और मसूरी कहाँ है? देहरादून, देहरादून, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा एक सर्विस और होती है, भारतीय प्रशासनिक सेवाएं जो हैं वो तीन है, आईपीएस, आईएएस और आईओएफ, आई FOS, Indian forest service. और इसका जो ट्रेनिंग सेंटर है वो है इंदिरा गांधी ट्रेनिंग सेंटर, कहां पर? देहरादून। ये भी आपको ध्यान रखना है, देहरादून, देहरादून, ठीक है। तो तीनों आपको याद रखने हैं। आईपीएस जो इंडियन पुलिस ट्रेनिंग सेंटर है वो है हैदराबाद में, और आईएएस ट्रेनिंग सेंटर मसूरी देहरादून, और इसके अलावा जो आपका आईएफओएस है यानी कि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का जो ट्रेनिंग सेंटर है वो कहाँ है? वो है देहरादून में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा देश सबसे ज्यादा द्वीपों से मिलकर बना है? Papua New Guinea, Philippines, Japan या इंडोनेशिया? तो सबसे ज्यादा जो द्वीपों से मिलकर बना है वो है इंडोनेशिया, ये आपको ध्यान रखना है। इंडोनेशिया की राजधानी है नुस्तारा, पहले थी जकार्ता, ये आपको ध्यान रखना है। पहले राजधानी थी जकार्ता और अब है नुस्तारा, क्योंकि जो जकार्ता है वो एक द्वीप है जो कि डूबने की कगार पर है, इसलिए नुस्तारा को नई राजधानी घोषित किया गया है, नुस्तारा, ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहाँ के राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो, जोको विडोडो, ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन है? जोको विडोडो। और जापान में हाल ही में कौन सी समिट आयोजित की गई? क्वाड देशों की समिट, ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन सी? क्वाड देशों की समिट हाल ही में आयोजित की गई। और इंडोनेशिया सबसे ज्यादा द्वीपों से मिलकर बना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिन और रात बनते हैं पृथ्वी की कक्षा की आकृति के कारण, पृथ्वी की कक्षा की आकृति के कारण, परिक्रमण की गति के कारण, परिक्रमण की गति के कारण, घूर्णन की गति के कारण, या उपयुक्त में से कोई नहीं। आपको बताना है जो दिन रात बनते हैं ये किसके कारण बनते हैं? तो ये घूर्णन गति के कारण बनते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्योंकि आपको पता है सूर्य स्थित है, स्थिर है और पृथ्वी उसका चक्कर लगा रही है, और अपनी जो गति है यानी कि अपने अक्ष पर जो पृथ्वी घूमती है उसे घूर्णन गति कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। कौन सी गति कहते हैं? घूर्णन गति कहते हैं। और उसी के दौरान जो दिन रात होते हैं घूर्णन गति के कारण ही दिन रात होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ था? आपको बताना है जो राइट टू इंफॉर्मेशन है ये किस वर्ष लाया गया था। In which year the right of information act was passed? तो 2001, 2002, 5, 2004, 2002। आपको बताना है कि किस वर्ष सूचना का अधिकार को लाया गया। तो सूचना का अधिकार 12 अक्टूबर 2005 को लाया गया था। कब? 12 अक्टूबर 2005। 12 अक्टूबर 2005। आपको दो तीन फैक्ट इसके याद रखने हैं। सबसे पहला कि विश्व में सबसे पहले सूचना का अधिकार किस देश में लाया गया? तो स्वीडन। यह भी आपको ध्यान रखना है। कहां? स्वीडन। कब? 1776।
सत्रह सौ छिहत्तर में कहा? स्वीडन में। विश्व का सबसे पहला देश जहां पर सूचना का अधिकार लाया गया। इसके अलावा भारत में आपको ध्यान रखना है कि भारत का कौन सा राज्य है जिसने सूचना के अधिकार को लागू किया राज्य स्तर पर, तो वो है तमिलनाडु। तमिलनाडु। और कब लागू किया? उन्नीस सौ सत्तानवे। भारत में कानून लागू हुआ 12 अक्टूबर 2005 में, लेकिन तमिलनाडु ने इसे दो, उन्नीस सौ सत्तानवे में ही लागू कर दिया गया। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि अगर आप कोई सूचना लेने के लिए जारी और सूचना लेने के लिए कोई आप एप्लीकेशन डालते हैं तो उसकी फीस है दस रुपये और तीस दिन के अंदर आपको सूचना देनी अनिवार्य है। यानी कि जिस डिपार्टमेंट में आप सूचना ग्रहण करना चाहते हैं उसे तीस दिन के अंदर आपको सूचना देनी ही होगी। अगर वो ऐसा नहीं कर पाता तो उसे जुर्माना देना पड़ेगा, जुर्माना देना पड़ेगा, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है अगर कोई बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट सूचनाएं हैं या जानकारी है जो आपको चाहिए या भारतीय संस्था, भारतीय जो संस्थाएं हैं उन्हें चाहिए, तो 48 घंटे का उसका टाइम पीरियड है। कितना? 48 घंटे के अंदर सूचनाएं देनी होगी, ये भी आपको ध्यान रखना है। कोई स्वतंत्र, स्वतंत्रता से संबंधित सूचना है या किसी के शारीरिक संबंधी सूचनाएं हैं जो इंपॉर्टेंट है, वे सूचनाएं उस संस्थान को जिस संस्थान द्वारा मांगी गई हैं 48 घंटे के अंदर देनी होगी, ये आपको ध्यान रखना है। और भारत की एकता और अखंडता से संबंधित सूचना देने के लिए कोई भी संस्था बाध्य नहीं है। आप अगर किसी आप अपने भारत देश की एकता और अखंडता संबंधी सूचना की जानकारी लेना चाहते हैं तो संस्था आपको देने से मना भी कर सकती है। इसके लिए आप उस पर कोई जुर्माना या कोई केस नहीं कर सकते, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, एक तंत्र का अर्थ क्या होता है? मोनोटोमी मीन्स मात्र एक व्यक्ति द्वारा निरंकुश शासन, राजा द्वारा शासन, लोकतंत्र द्वारा शासन, जनप्रतिनिधि द्वारा शासन। ये आपको बताना है कि एक तंत्र का मतलब क्या है। एक तंत्र, ऑटोक्रेसी, अगर मैं बात करूं इसकी, इसे बोलते हैं ऑटोक्रेसी। ऑटोक्रेसी, एक तंत्र। निम्नलिखित में से एक तंत्र का मतलब क्या है? मात्र एक व्यक्ति द्वारा निरंकुश शासन, राजा द्वारा शासन, लोगों के द्वारा शासन या जनप्रति जनप्रतिनिधि द्वारा शासन। तो इसका मतलब है मात्र एक व्यक्ति द्वारा शासन, जिसका आप उदाहरण ले सकते हैं चाइना, रशिया और नॉर्थ कोरिया। हाल ही में आप इसका उदाहरण देख सकते हैं, कौन है? चाइना, रूस और नॉर्थ कोरिया।
जहां पर काफी समय से एक व्यक्ति के द्वारा ही शासन किया जा रहा है। शी जिनपिंग कितने आ, समय से अपनी सत्ता में है, ये आप देख सकते हैं। जो पुतिन है वो भी काफी लंबे समय से रूस के राष्ट्रपति हैं। और नॉर्थ कोरिया के तानाशाह के बारे में आप सभी जानते हैं, वो कितने समय से नॉर्थ कोरिया के राष्ट्रपति हैं। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि एक तो हो गया एक तंत्र, एक हो गया प्रजातंत्र या लोकतंत्र। लोकतंत्र, लोकतंत्र इसका उदाहरण है भारत। भारत में कैसी सरकार है? जनता द्वारा चुनी गई सरकार, किसे कहते हैं? लोकतंत्र को। ये भारत। और एक है प्रजातंत्र, ये भी आपको ध्यान रखना है। तीनों को आपको समझना है कि प्रजातंत्र का मतलब क्या है। सॉरी, राजतंत्र, प्रजातंत्र लोकतंत्र एक ही बात है। और राजतंत्र, राजतंत्र का मतलब है कि एक ही घराने के व्यक्ति या एक ही घराने के लोग बार बार शासन करते हैं, यानी कि एक ही घराने से संबंधित व्यक्ति द्वारा शासन किया जाना, एक ही घराने। जैसे इंग्लैंड आप देख सकते हो, इंग्लैंड में आज भी राजा एक ही घराने से संबंधित है, इसलिए वहां क्या है? राजतंत्र है, यानी कि एक ही घर से राजा बनेगा। और ऑटोक्रेसी यानी कि एक तंत्र का मतलब है कि एक व्यक्ति के द्वारा शासन करना, निरंकुश शासन करना, किसके द्वारा? सिर्फ एक व्यक्ति के द्वारा, जिसके उदाहरण है चीन, रूस और नॉर्थ कोरिया। और लोकतंत्र की अगर मैं बात करूं तो भारत इसका एक उदाहरण है, राजतंत्र इंग्लैंड, यानी कि राजा जो बना वो एक ही घराने से बना, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के अधीन, राज्य के अधीन क्या है? केवल बाह्य संप्रभुता, केवल आंतरिक संप्रभुता, आंतरिक व बाह्य संप्रभुता, या ना बाह्य ना आंतरिक संप्रभुता। यह आपको बताना है कि राज्य के अधीन क्या है। Under, what is the under state? केवल बाह्य संप्रभुता, केवल आंतरिक संप्रभुता, आंतरिक एवं बाह्य संप्रभुता, ना बाह्य ना आंतरिक, ये आपको बताना है। तो जो राज्य है इसके अंतर्गत आंतरिक व बाह्य संप्रभुता दोनों होती है। कैसे? आप राज्य का मतलब क्या है पहले ये समझो कि राज्य का मतलब क्या है। राज्य का चार तत्व हैं। पहला, निश्चित भूभाग होना चाहिए। आप राज्य आपसे पूछ ले कि राज्य क्या है तो उसका निश्चित भूभाग होना चाहिए, जनसंख्या होनी चाहिए, यानी कि वहां निवास करने वाले लोग होने चाहिए, जनसंख्या। एक निश्चित सरकार होनी चाहिए जो जनता के द्वारा चुनी गई हो, निश्चित सरकार। और संप्रभुता, यानी कि उसे फैसले लेने की अपनी स्वतंत्रता होनी चाहिए, इसे ही राज्य कहा गया। कौन कौन सा राज्य का मतलब है निश्चित भूभाग, यानी कि आपका निश्चित भूभाग है और वहां पर निवासी हैं, जनसंख्या है, भूभाग।
जनता द्वारा चुन, जनता द्वारा चुनी गई सरकार है और आपको फैसले लेने का अपना अधिकार है। इसे ही संप्रभुता कहा गया और इसे ही राज्य कहा गया, यह भी आपको ध्यान रखना है। तो राज्य का मतलब है कि वो अपने आंतरिक और बाह्य मामलों में अपना खुद का डिसीजन ले। तो इसका राइट आंसर है सी, ये आपको ध्यान रखना है। कौन सा है राइट आंसर है इसका? सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? स्वतंत्र भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? आपको बताना है श्रीमती सरोजिनी नायडू, श्रीमती सुचेता कृपलानी, इंदिरा गांधी, विजय लक्ष्मी पंडित। तो आपको इसका राइट आंसर बताना है कि भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? तो भारत की पहली महिला राज्यपाल थी सरोजिनी नायडू, ये आपको ध्यान रखना है, पहली, ठीक है। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है कि पहली मुख्यमंत्री कौन थी? तो वो थी सुचेता कृपलानी, सीएम। और ये कहाँ की थी? ये उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश। और ये जो राज्यपाल बनी थी सरोजिनी नायडू, ये किस प्रदेश की थी? ये भी उत्तर प्रदेश की थी, ये भी आपको ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है श्रीमती इंदिरा गांधी, ये पहली महिला प्रधानमंत्री थी किसकी? भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री। और ये कब से कब तक थी? एक बार ये बनी 1967 से 1977। कब कब? 1967 से 1977। और इसके बाद ये बनी 1980 से 1984, 1980 से 1984, ये भी आपको ध्यान रखना है। कब बनी? 1980 से 1984। अगर मैं विजय लक्ष्मी पंडित की बात करूं तो ये भारत की या मैं विश्व की कहूं, विश्व की एकमात्र ऐसी महिला जो यूएन में महासभा, यूएन की जो महासभा है उसकी अध्यक्षा बनी, यूएन महासभा की अध्यक्षा, यूएन महासभा जो जनरल असेंबली है उसकी एकमात्र अध्यक्ष, महिला अध्यक्ष कौन थी? तो वो थी विजय लक्ष्मी पंडित। और ये कब बनी ये भी आपको ध्यान रखना है। तो उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरपन में यूएन की, यूएन जो जनरल महासभा है उसकी अध्यक्ष कौन बनी? तो विजय लक्ष्मी पंडित, ये भी आपको ध्यान रखना है। सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की पहली राज्यपाल बनी, पहली गवर्नर राज्यपाल। इसके अलावा सुचेता कृपलानी पहली आ, महिला मुख्यमंत्री बनी किस प्रदेश की? उत्तर प्रदेश की। इंदिरा गांधी पहली प्रधानमंत्री बनी भारत की 1967 से 1977 और 1980 से 1984, आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा मेन कोफ का लेखक कौन है? यानी कि एक बुक है मेन कोफ, इसका मतलब है मेरा संघर्ष, मेरा संघर्ष।
ये आपको बताना है कि ये किसके द्वारा लिखी गई है। मेरा संघर्ष, हिटलर, मुसोलिन, बिस्मार्क या मैजिनी। आपको बताना है कि मेरा संघर्ष बुक के लेखक कौन है, तो इसके लेखक हैं हिटलर, एडोल्फ हिटलर। और ये कहाँ के निवासी थे? ये जर्मनी। वैसे जन्म इनका ऑस्ट्रिया में हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। पूछ ले कि इनका जन्म कहाँ हुआ था, तो ऑस्ट्रे-, ऑस्ट्रिया एक देश पड़ता है, ऑस्ट्रेलिया नहीं, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे? ऑस्ट्रिया। और इनका मानना था कि जो पहला विश्व युद्ध है इसमें जर्मनी को हराने वाले उनके देश के निवासी यहूदी थे। कौन थे? यहूदी, यहूदी। एडोल्फ हिटलर का मानना था कि जो जर्मनी हारा है प्रथम विश्व युद्ध में, ये इनके, अ, जो निवासी हैं यहूदियों के वजह से हारा है। इसलिए जब ये वहां जर्मनी का शासक बना, कब बना? 1933 से 1945 के बीच ये जर्मनी का शासक रहा, तो इसने यहूदियों का नरसंहार किया। किसका किया? यहूदियों का नरसंहार किया। ये भी आपको ध्यान रखना है। आपसे पूछ लेगा कि जर्मन के जो, अ, हिटलर जो शासक थे, तानाशाह थे एडोल्फ हिटलर, इसने किस जाति का नरसंहार किया? तो ये यहूदियों का नरसंहार किया। और आपको ध्यान रखना है जो इनकी बुक है मेरा संघर्ष, ये 1923 में जेल में थे, वहीं जेल में रहते हुए इन्होंने इस बुक को लिखा। ये भी आपको ध्यान रखना है, जेल में रहते हुए, ठीक है। और इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि हिटलर ने खुद आत्महत्या की थी, यानी कि खुद अपने आप को गोली मार ली थी। कब? 1945 में। द्वितीय विश्व युद्ध में हार के कारण इन्होंने खुद को, खुद को गोली मार ली थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर मैं मुसोलिन की बात करूं तो मुसोलिन एक राजनेता थे, कहां के? इटली के। और एक चीज और आपको याद रखनी है, हिटलर को नाजीवादी कहा जाता है। नाजीवादी एक विचारधारा है, नाजीवादी। जैसे महात्मा गांधी द्वारा सत्याग्रह, अहिंसा जैसे शब्द या आइडियोलॉजी को विकसित किया गया, ऐसे ही है नाजीवादी। और मुसोलिन को क्या कहा जाता है? फांसीवादी। फांसीवादी, ये भी आपको ध्यान रखना है, फांसीवादी। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है जो बिस्मार्क है, ये जर्मनी का एकीकरण करने वाले जो राजनेता थे वो कौन थे? बिस्मार्क। आपसे पूछ लेगा कि जर्मनी का एकीकरण किसने किया, तो वो थे बिस्मार्क, ये भी आपको ध्यान रखना है। और ये कहाँ के थे? ये भी जर्मनी के थे, बिस्मार्क।
बिस्मार्क। तो मेरा संघर्ष बुक किसकी है? ये है हिटलर की। और कब लिखी गई? ये 1923 में लिखी गई जब ये जेल में थे। इसके बाद आपको ध्यान रखना है कि जो जर्मनी के शासक हिटलर जर्मनी के शासक कब बने, तो 1933 से 1945 के बीच बने और इन्होंने यहूदियों का नरसंहार किया। किसका? यहूदियों का। और इनकी विचारधारा थी नाजीवादी विचारधारा। जैसे भारत में महात्मा गांधी द्वारा अहिंसा और सत्याग्रह जैसी विचारधाराएं प्रस्तुत की गई, ऐसे ही नाजीवादी विचारधारा किसके द्वारा दी गई? ये हिटलर के द्वारा दी गई, ये भी आपको ध्यान रखना है। और मुसोलिनी इटली के थे और इनका जो विचारधारा थी या जो आइडियोलॉजी थी वो थी फांसीवादी, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन भारत आया था। आपको बताना है कि कैबिनेट मिशन कब भारत आया था। आपके ऑप्शन है 1943, 1944, 1945, 1946। तो आपको ये बताना है कि कैबिनेट जो मिशन था ये कब भारत आया था। कैबिनेट मिशन के बारे में आपको मैं बता दूं, 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ब्रिटेन में सत्ता परिवर्तन हुआ और वहां लेबर पार्टी की सरकार आई। किसकी? लेबर पार्टी की। ये जो मैं आपको बता रहा हूं ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। लेबर पार्टी, ये एग्जाम में पूछा गया है कि 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ब्रिटेन में किस पार्टी की सरकार बनी, तो वो थी लेबर पार्टी, पार्टी की सरकार। और इसके जो प्रधानमंत्री थे वो थे क्लीमेंट एटली, क्लीमेंट एटली। ये भी आपको ध्यान रखना है। आपसे पूछ लेगा कि 1945 में विश्व युद्ध के बाद कौन सी सरकार आई, तो लेबर पार्टी की सरकार। और इसके जो प्रधानमंत्री थे वो कौन थे, तो वो थे क्लीमेंट एटली। और इनका मानना था कि भारत को अब स्वतंत्रता देनी चाहिए, स्वतंत्रता देनी चाहिए, इनका मानना था। किसका? क्लेमेंट एटली का। और इसी के चलते इन्होंने कैबिनेट मिशन की स्थापना की। कैबिनेट मिशन, कैबिनेट मिशन की स्थापना की और इसमें तीन सदस्य शामिल थे। कौन थे? लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस, ये भी आपको ध्यान रखना है। लॉर्ड पेंथिक, लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस। इसके अलावा ये इसके अध्यक्ष थे। किसके? कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष। आपसे पूछ सकता है कि कैबिनेट मिशन के अध्यक्ष कौन थे, तो लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है Clement Attlee, sorry Stafford Cripps, Stafford Cripps व A B Alexander, A B Alexander, दो अन्य सदस्य इसमें शामिल थे। तो तीन सदस्यों का ये कैबिनेट मिशन था, जिसमें लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस क्या थे, अध्यक्ष थे, और Stafford Cripps, A B Alexander ये क्या थे, ये सदस्य थे। और ये भारत में आया 24 मार्च 1945 को, 46 को, सॉरी 24 मार्च 1946 को भारत में आया कौन, कैबिनेट मिशन। तो आपसे यहां से क्वेश्चन पूछ सकता है कि जो कैबिनेट मिशन है ये किस पार्टी की सरकार के द्वारा भेजा गया, तो लेबर पार्टी, और लेबर पार्टी के प्रधानमंत्री थे क्लीमेंट एटली। और इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, इसका मुख्य उद्देश्य था भारत में संवैधानिक तंत्र, संवैधानिक तंत्र स्थापित करना, भारत में संवैधानिक तंत्र स्थापित करना, ये आपको ध्यान रखना है, स्थापित करना, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। यहां से कई क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि कैबिनेट मिशन कब भारत आया, ये 24 मार्च 1946 में आया, और किस सरकार के द्वारा भेजा गया, लेबर पार्टी की सरकार, जिसके जो प्रधानमंत्री थे वो थे क्लेमेंट एटली, और कैबिनेट मिशन के जो अध्यक्ष थे वो थे लॉर्ड पेंथिक लॉरेंस, और इसके जो अन्य दो सदस्य थे स्टेफर्ड क्रिप्स और ए बी अलेक्जेंडर। और ये भारत क्यों आया, क्योंकि भारत को स्वतंत्रता देना इसका मकसद था कि अब हम भारत को स्वतंत्र करेंगे, संवैधानिक जो संस्थाएं हैं वो वहां स्थापित की जाएगी, तो ये आपको ध्यान रखना है। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जो लेबर पार्टी की सरकार कहाँ बनी, इंग्लैंड में, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्याग्रह शब्द का निर्माण किसने किया था? जो सत्याग्रह शब्द है इसका निर्माण किसने किया था? आपके ऑप्शन है गांधी, श्री अरविंदो घोष, रविंद्रनाथ टैगोर और राजा राम मोहन रॉय। आपको बताना है कि जो सत्याग्रह है ये किसने लॉन्च किया था या किसका ये आइडिया है या किसकी ये विचारधारा है, तो ये गांधी की विचारधारा है। और गांधी ने पहली बार सत्याग्रह का प्रयोग किया किया। ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि गांधी द्वारा जो सत्याग्रह है इसका प्रयोग कब किया गया। सत्याग्रह इसका मतलब है सत्य का आग्रह करना, यानी कि सत्य की राह पर चलना, सत्य की राह पर चलना। अगर मैं सिंपल भाषा में बात करूं तो इसका मतलब है सत्य की राह पर चलना। और इसका पहला प्रथम प्रयोग किया गया था 11 सितंबर 1906 में दक्षिण अफ्रीका में नस्ल भेद के लिए। कहां पर? 11 सितंबर 1906 दक्षिण अफ्रीका, अफ्रीका नस्ल भेद को खत्म करने के लिए, क्योंकि आप जानते हैं कि दक्षिण अफ्रीका में किसका शासन था? ब्रिटिश शासन था, और ब्रिटिश अपने आप को श्रेष्ठ मानते थे, वे काले गोरे का भेद करते थे, इसलिए इसे नस्ल भेद को खत्म करने के लिए गांधी जी द्वारा सत्याग्रह चलाया गया। ये पहला सत्याग्रह या पहला प्रयोग इनका कहा जाता है। कहाँ? ये हुआ अफ्रीका में। ये भी आपको ध्यान रखना है। आपसे पूछ लेगा कि भारत सॉरी गांधी जी द्वारा जो सत्याग्रह है इसका पहला प्रयोग कहाँ किया गया? तो ये अफ्रीका में किया गया। अगर मैं भारत की बात करूं तो भारत में इसका पहला प्रयोग 1917 में किया गया चंपारण आंदोलन के द्वारा। चंपारण आंदोलन के द्वारा, ये भी आपको ध्यान रखना है। कब? चंपारण आंदोलन के द्वारा 1917 में। चंपारण आंदोलन कहाँ हुआ, कब हुआ और क्यों हुआ? चंपारण एक स्थान पड़ता है बिहार में और वहां पर ब्रिटिश सरकार द्वारा किसानों को नील की खेती करने के लिए बाध्य किया गया। उनसे बोला गया कि आप अपने जमीन का तीन बटा बीस भाग पर, कितने भाग पर? तीन बटा बीस भाग पर नील की खेती अवश्य करेंगे, यानी कि मैंडेटरी कर दिया कि आपको तीन बटा बीस भाग पर खेती करनी ही करनी होगी। इसीलिए इसे क्या कहा गया? तीन कठिया पद्धति। तीन कठिया पद्धति। अगर आपसे पूछ ले कि तीन कठिया पद्धति क्या थी, तो ये थी तीन कठिया पद्धति। तो ये थी कि किसानों को तीन बटा बीस भाग यानी तीन बटा बीस हिस्से पर क्या करना है, नील की खेती करना है। नील का प्रयोग वे कपड़े के लिए करते थे और आप सभी जानते हैं कि ब्रिटेन अठारह सौ सड़सठ में क्या हो चुका था, औद्योगिक क्रांति ला चुका था और वहां पर उन्हें कपड़े की आवश्यकता थी, जो रॉ मटेरियल है उसकी आवश्यकता पड़ी, जिसका उपयोग उन्होंने भारत के दोहन से किया। ये आपको ध्यान रखना है। तीन कठिया पद्धति किससे संबंधित है? तो ये नील की खेती से संबंधित है। और सत्याग्रह का पहला प्रयोग भारत में कब किया गया? तो 1917 में किया गया चंपारण आंदोलन के द्वारा। और ये जो चंपारण स्थान है ये पड़ता है बिहार में, ये भी आपको ध्यान रखना है। कहां पड़ता है? बिहार। तो डायरेक्टली आपसे पूछ सकता है कि सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहां किया गया? तो अफ्रीका में किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। 1906 में, 11 सितंबर 1906 नस्ल भेद के, नस्ल भेद को समाप्त करने के लिए। और 1917 में भारत में पहला प्रयोग इनका किया गया, क्योंकि आप सब जानते हैं कि नौ फरवरी सॉरी 9 जनवरी 1915 को गांधी जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल हुए या भारतीय राजनीति में शामिल हुए। कब शामिल हुए? 9 जनवरी 1915 को, यानी कि पूर्ण तरीके से भारतीय जो राजनीति उसमें सक्रिय रूप से शामिल हुए। इसलिए 9 जनवरी को प्रवासी दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। किसके रूप में? प्रवासी दिवस, ये भी आपको ध्यान रखना है, प्रवासी दिवस। ठीक है, तो ये चीजें आपको सारी ध्यान रखनी है। यहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। तीन कटिया पत्ती किससे संबंधित है? नील की खेती से। तीन बटा बीस भाग पर नील की खेती करना अनिवार्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात में साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी ने किस वर्ष की, यानी कि जो साबरमती आश्रम है इसकी स्थापना किस वर्ष की गई है आपसे पूछ रहा है। आपके ऑप्शन है 1916, 1917, 1918, 1929। तो इसकी जो स्थापना की गई वो 1917 में की गई। 1917 में किसके द्वारा? गांधी जी के द्वारा।
गांधी जी के द्वारा। ये भी आपको ध्यान रखना है। और यहीं से क्या स्टार्ट हुआ था? नमक आंदोलन, ये भी आपको ध्यान रखना है। नमक आंदोलन या दांडी यात्रा आप बोलते हैं। दांडी यात्रा कहाँ से स्टार्ट हुई? वो साबरमती से स्टार्ट हुई। कहाँ से? साबरमती आश्रम से। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके बाद 1916 मैंने आपको बताया था, 1916 में जो अधिवेशन हुआ था लखनऊ अधिवेशन, उसे लखनऊ समझौते के नाम से भी जाना जाता है। लखनऊ, लखनऊ अधिवेशन या लखनऊ समझौता, जिसमें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस व मुस्लिम लीग का समझौता हुआ और साथ ही साथ जो कांग्रेस के दो दल थे, नरम दल और व गरम दल, इनका भी समझौता हुआ। नरम दल और गर्म दल, इन दोनों का समझौता कब हुआ? 1916 लखनऊ समझौता। और इसके अध्यक्ष थे अंबिका चरण मजूमदार, मजूमदार, ये भी आपको ध्यान रखना है। आपसे डायरेक्टली पूछता है कि लखनऊ समझौता किससे संबंधित है, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग के समझौते से संबंधित है, इसलिए इसे लखनऊ समझौता कहा जाता है। 1916 में ये हुआ था। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है जो 1918 है, इसमें हुआ अहमदाबाद मिल आंदोलन, अहमदाबाद मिल आंदोलन, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसमें भी गांधी जी ने अपनी भूमिका निभाई थी। और ये अहमदाबाद मिल आंदोलन जो था, ये अहमदाबाद के जो मिल के आ, मालिक थे, उन्होंने जो कर्मचारियों को तनख्वाह या वेतन देने से मना कर दिया था, इसी के चलते ये आंदोलन किया गया था। ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर मैं उन्नीस सौ उनतीस की बात करूं तो उन्नीस सौ उनतीस में एक आ, आंदोलन हुआ, सॉरी अधिवेशन हुआ, लाहौर अधिवेशन, आप सभी जानते हैं लाहौर अधिवेशन, जिसमें स्वराज की मांग की गई थी। किसकी? स्वराज की मांग की गई थी। और ये कहाँ हुआ था? ये रावी नदी के तट पर हुआ था, रावी नदी के तट पर, जिसमें क्या मांग की गई? स्वराज, यानी कि हमें पूर्ण स्वतंत्रता चाहिए, हमें डोमिनियन स्टेट नहीं चाहिए। कौन सा स्टेट नहीं चाहिए? डोमिनियन स्टेट नहीं चाहिए, हमें पूर्ण स्वतंत्रता चाहिए। और इसी में स्वराज की मांग की गई और यहाँ पर ही तिरंगा फहराया गया, मध्य रात्रि को तिरंगा फहराया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो 1917 में साबरमती की जो आश्रम है इसकी स्थापना की गई। 1916 लखनऊ समझौता, ये भी आपको ध्यान रखना है। 1918 अहमदाबाद मिल में कर्मचारियों का आंदोलन और उन्नीस सौ उनतीस ये है लाहौर अधिवेशन, जिसके अध्यक्ष भी आपसे पूछ लेगा, तो ये थे जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू।
ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अध्यक्ष कौन था? George Yule, William Wedderburn, A O Hume या हैरी कॉटन। ये आपको बताना है कि George Yule, William Wedderburn, A O Hume या हैरी कॉटन, इनमें से राष्ट्रीय कांग्रेस का पहला अंग्रेज अध्यक्ष, पहला अंग्रेज अध्यक्ष, ये आपको बताना है कि पहला अंग्रेज अध्यक्ष कौन था। तो ये थे जॉर्ज यूले, ये आपको ध्यान रखना है और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट कि पहला अंग्रेज अध्यक्ष किसका, राष्ट्रीय कांग्रेस का, ये कौन था? तो ये थे जॉर्ज यूले, जॉर्ज यूले। और जो राष्ट्रीय कांग्रेस है इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ अठारह सौ पिचासी, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पिचासी। और कहां पर हुई? मुंबई, ये भी आपको ध्यान रखना है, कहां पर हुई? मुंबई, ठीक है। और इसके जो संस्थापक थे वो कौन थे? वो थे ए ओ ह्यूम, ये भी आपको ध्यान रखना है, ए ओ ह्यूम इसके संस्थापक थे और इसकी जो स्थापना की गई वो 28 दिसंबर अठारह सौ पिचासी। और इसके पहले अंग्रेज अध्यक्ष, पहले अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूले, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली चलाई थी। कहने का मतलब ये है, ये पूछ रहा है कि जो मंगल पांडे हैं इन्होंने पहली गोली अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली कहां चलाई या गोली चलाकर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को चिंगारी दी, ये कहां से इन्होंने स्टार्ट किया था? बैरकपुर, मेरठ, कानपुर या झांसी। तो ये बैरकपुर से इन्होंने स्टार्ट किया था। क्यों किया था? क्योंकि यहाँ के जो अंग्रेज कर्मचारी थे वो गाय और सुअर की चर्बी के बने कारतूस मुंह से छीलने के लिए बोलते थे, तो इन्होंने मना कर दिया था। और यहाँ पर इन्होंने जनरल डार, ये भी आपको ध्यान रखना है, एक यहाँ के जनरल थे जिनका नाम था जनरल डार, इनकी गोली मारकर हत्या कर दी थी। और आठ अप्रैल आठ अप्रैल उन्नीस अठारह सौ सत्तावन को इन्हें फांसी दी गई। किसे? मंगल पांडे को, मंगल पांडे। तो जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह स्टार्ट हुआ वो बैरकपुर से हुआ और बैरकपुर पश्चिम बंगाल में पड़ता है। कहां पर? वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल या बंगाल आप बोल सकते हो, बंगाल में पड़ता है। चौबीस परगना जिला, चौबीस परगना जिला, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है मेरठ में जो सिपाही थे, हमारे भारतीय सिपाही थे, उनके द्वारा विद्रोह को चालू किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है, सिपाहियों द्वारा, सिपाहियों द्वारा। क्यों किया गया? क्योंकि मंगल पांडे को फांसी दी गई और जो अन्य थे उन्हें जेल में डाल दिया गया। इसका विद्रोह कहां से स्टार्ट हुआ? फिर मेरठ से स्टार्ट हुआ। अगर मैं कानपुर की बात करूं तो कानपुर में किसके नेतृत्व में विद्रोह विद्रोह स्टार्ट हुआ? तो ये थे आपके तात्या टोपे, तात्या टोपे, जिसे आत्माराम पांडुरंग भी कहा जाता है, जिसे पांडुरंगा कहा जाता है, तात्या टोपे। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर मैं झांसी की बात करूं तो झांसी में आप सभी जानते हैं रानी लक्ष्मीबाई, रानी लक्ष्मीबाई। तो जो अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली चलाई थी वो किसने चलाई थी? मंगल पांडे ने। किससे मारकर? जनरल डार। ये भी आपको ध्यान रखना है। और 8 अप्रैल अट्ठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दी गई व अन्य जो इसके आ, साथी थे उन्हें जेल में डाल दिया गया, जिसके चलते मेरठ में सिपाहियों द्वारा विद्रोह किया गया। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये इतना ही था, मतलब आ, आज का इतना ही था। आज हमने डिस्कस किया करंट अफेयर और स्टैटिक के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कल फिर मिलते हैं कुछ नई जानकारी के साथ, नए Current affairs के क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।